हेलो एवरीवन, क्या आप लोगों को भी PLANTS के अंदर dorsal, ventral, abaxial, adaxial surfaces के अंदर कंफ्यूजन होता है? तो चलिए आज ये कंफ्यूजन दूर करते हैं। एक छोटी सी ट्रिक के साथ आपको मैं बताऊंगा कि dorsal, ventral, abaxial, adaxial surfaces कौन-कौन सी होती है। सबसे पहले हम बात करेंगे डोर्सल वेंट्रल के बारे में। तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले ब्रायोफाइट एंड टेरिडोफाइट को एक साथ लिखना है। ब्रायोफाइट एंड टेरिडोफाइट एक साथ लिखे जाएंगे और बचे हुए दो जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म एक साथ लिखे जाएंगे, क्योंकि जो सरफेस Bryophyta में डोर्सल होगी वही pteridophyta में डोर्सल होगी, जो सरफेस जिम्नोस्पर्म के अंदर डोर्सल होगी वही सरफेस एंजियोस्पर्म में डोर्सल होगी। इसके बाद आपको एक छोटी सी ट्रिक याद करनी है और ट्रिक है B U D, bud. B का मतलब होगा Bryophyta, you का मतलब होगा अपर और डी का मतलब होगा डोर्सल। इसका मतलब Bryophyta में अपर सरफेस Dorsal surface होती है। तो आपको यहां पे क्या लिखना है, Bryophyta में अपर सरफेस है उसे कहेंगे डोर्सल, तो लोअर सरफेस को क्या बोल दिया जाएगा, वेंट्रल। और मैंने जैसे कि बोला कि जो चीज ब्रायो के लिए है वही टेरिडो के लिए भी है, तो टेरिडो और ब्रायो के अंदर अपर को डोर्सल और लोअर को वेंट्रल कहते हैं। अगर हम बात करेंगे जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म की, तो इनके अंदर ब्रायो के कंपैरिजन में उल्टा करना है। जो ब्रायो में डोर्सल थी वो वेंट्रल हो जाएगी जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म के अंदर, तो जो अपर सरफेस डोर्सल है वो लोअर सरफेस डोर्सल होगी जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में। और Bryophyta के अंदर जो लोअर सरफेस वेंट्रल है तो इनकी अपर सरफेस को वेंट्रल कहेंगे। तो ये है हमारे पास छोटी सी ट्रिक डोर्सल एंड वेंट्रल के लिए। अब मैं आपको बताता हूं एडेक्सियल एबैक्सियल के लिए भी बहुत सिंपल है वो भी। सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, आपको सारे के सारे PLANTS के नाम है वो एक साथ लिख लेने हैं। जैसे पहले Bryophyta, उसके बाद pteridophyta, उसके बाद में gymnosperms और उसके बाद में angiosperms. ठीक है, फिर इसके बाद में आपको यह पता लगाना है कि इन सब के अंदर कौन सी सरफेस है वो एडेक्सियल है। इन सब की एडेक्सियल सरफेस कौन सी है, Dorsal surface है या ventral surface है। हमने अपर और लोअर के हिसाब से तो पता लगा लिया, अब हम पता लगाते हैं इनके अंदर और अबैक्सियल सरफेस कौन सी है, वेंट्रल है या डोर्सल है? अबैक्सियल इन सब के अंदर कौन सी होगी? एक सिंपल से ट्रिक के साथ हम इसे समझ लेंगे, बहुत सिंपल है और ट्रिक कुछ भी नहीं है, ट्रिक हमारा यही एडेक्सियल नाम है। देखिए एडेक्सियल नाम में डी आता है, स्पेलिंग के अंदर डी आ रहा है। डी का मतलब है dorsal, dorsal, D for dorsal. Adaxial में डी आता है, डी का मतलब डोर्सल है। और आप इन सभी ग्रुप्स के अंदर देखेंगे तो pteridophyta की स्पेलिंग में डी आता है और कहीं पर भी डी नहीं आता। Bryophyta, जिम्नोस्पर्म और angiosperms में डी नहीं आता स्पेलिंग में, pteridophyta में डी आता है। तो डी का मतलब हो गया pteridophyta, डी का मतलब डोर्सल, डी का मतलब एडेक्सियल। तो pteridophyta में एडेक्सियल सरफेस है वो है डोर्सल, तो एबैक्सियल सरफेस कौन सी हो गई, वेंट्रल। इसके बाद बाकी सब में इसका उल्टा कर दीजिए, यानी कि एडेक्सियल सरफेस वेंट्रल है Bryophyta में भी, जिम्नोस्पर्म में भी और angiosperms के अंदर भी वेंट्रल रहेगी। pteridophyta में अबैक्सियल वेंट्रल है तो इनके अंदर सब में डोर्सल, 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 वेंट्रल, ये जो है अबैक्सियल रहेगी। सो ये सिंपल सी ट्रिक के साथ में आप ये कंफ्यूजन दूर कर सकते हो। So thank you so much.